Very good morning to all of you, welcome back to Wings ek Udaan. दोस्तों, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि Jammu and Kashmir police sub inspector की वैकेंसीज के लिए या तो तैयारी कर रहे हैं या आने वाले समय पे तैयारी करना चाहते हैं। आप सभी को मालूम होगा जब से JKPSI की जो रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो एडवर्टीजमेंट वाली थी आउट हुई थी JKSSB की वेबसाइट पर, तभी से ये जो रिक्रूटमेंट है ये न्यूज़ में है। न्यूज़ में रहने का रीज़न सिर्फ एक है जो कि है एज एलिजिबिलिटी इशू। ये भी मालूम होगा आप सभी को कि जे जे एंड के यूटी के जो एलजी है मनोज सिन्हा, उन्होंने ट्वीट किया था अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल से और ये बताया था कि जो एज है उसे 28 से 30 साल तक किया जा रहा है और जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है, हालांकि कभी किसी ने ये नहीं सोचा था कि वैकेंसीज भी इंक्रीज हो जाएगी, उसे भी इंक्रीज कर दिया गया फ्रॉम 800 टू 1200। बट ये वैकेंसीज तो इंक्रीज हुई, ये तो हर एक स्टूडेंट ने इसे बहुत पॉजिटिव वे में लिया, बहुत खुशी हुई हर स्टूडेंट को। जो एज एलिजिबिलिटी का इशू था जिसे 28 से 30 साल तक करी गई एज, उसके बाद भी आप ये देख रहे होंगे प्रोटेस्ट जो है वो पूरे जम्मू कश्मीर में डिफरेंट स्टूडेंट्स जो हैं वो कर रहे हैं जिनकी एज जो है वो अबव 30 है। क्योंकि जो एक मेमोरेंडम जो है वो गया था LG of J and K UT के पास, वहाँ पर जो बात की गई थी एज के ऊपर वो 5 साल की बात की गई थी, one time age relaxation of 5 years, और जो सामने निकल के आई बात वो 2 साल की आई, उन्होंने 2 साल का age relaxation दिया। तो ये चीज़ की वजह से प्रोटेस्ट हो रहे हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूँ इस पूरी वीडियो में हमने बात क्या करनी है। इस पूरी वीडियो में aspirants की कुछ इंपॉर्टेंट सवाल है, आ, उनके जवाब देने की कोशिश करूंगा किसी हद तक इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के ऊपर, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो मुझे भी और डिफरेंट टीचर्स को जो है वो कॉल करके, मैसेज करके सोशल मीडिया पे ये पूछ रहे हैं कि पहली बात तो ये, हालांकि JKSSB ने तो कुछ बोला नहीं, ये एलजी ने ट्वीट करके बता दिया है कि एज जो है वो 28 से 30 साल तक कर दी गई है, तो फिर why the students of the age group of twenty eight to thirty are still not able to fill the form? जिनकी उम्र जो है 28 से कम है वो स्टूडेंट्स जो है फॉर्म फिल कर पा रहे हैं JKPSI का, बट जिनकी उम्र 28 से लेके 30 साल तक है उनके फॉर्म अभी भी JKSSB के द्वारा एक्सेप्ट नहीं हो रहे। क्या रीज़न है इसका, इस पर बात करेंगे। दूसरा, why the official syllabus of JKPSI has not been released till now. अभी तक आपने ये भी देखा है JKPSI का ऑफिशियल सिलेबस जो है वो आउट नहीं हुआ है, उसका रीज़न क्या है, JKSSB क्यों नहीं सिलेबस को आउट कर रही है। जस्ट एक उन्होंने ओवरव्यू ज़रूर दिया था सिलेबस का, बट फुल सिलेबस जो है वो आउट नहीं हुआ, हालांकि ऑफिशियल एडवर्टीजमेंट नोटिफिकेशन जो है वो आउट हो गई है। Any chances of further age relaxation from thirty to thirty three, क्या कोई फर्दर चांसेस है age relaxation के जो कि 30 से 33 साल तक की जा सके? तो इन चीज़ों के क्या आंसर्स हैं मैं अब आपको वो बताने वाला हूँ। देखो, पहली बात तो ये 28 से लेकर 30 साल तक जो स्टूडेंट्स हैं वो फॉर्म फिल क्यों नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि JKSSB ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर रिवाइज्ड नोटिफिकेशन को आउट नहीं किया है। जिस नोटिफिकेशन में JKSSB ने ये बताया हो कि 28 से 30 साल तक उम्र हुई है, जिस नोटिफिकेशन में JKSSB ने ये बताया हो कि वैकेंसीज जो है वो 800 से लेकर 1200 तक कर दी गई है, ये एलजी ने जरूर ट्वीट किया है, बट क्या JKSSB जो कि ये रिक्रूटमेंट कंडक्ट करवाने वाली है, रिक्रूटमेंट करने वाली एजेंसी है, उन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर बताया नहीं बताया? हालांकि होगा ज़रूर, बट पहले JKSSB को वो क्लियर करना पड़ेगा, उसके बाद फॉर्म फिल होना जो है वो शुरू होंगे इस एज ब्रैकेट के।
दूसरा, सिलेबस क्यों नहीं आउट हुआ? क्योंकि JKSSB खुद भी अभी डायलमा में है, वो भी ये देख रहे हैं कि स्टूडेंट्स जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो भी देख रहे हैं कि अबव थर्टी वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो L G O J K U T के द्वारा उनके साथ मीटिंग भी उनकी हो चुकी है। तो JKSSB को भी किसी हद तक ये लग रहा है कि कुछ ना कुछ हो सकता है कि चेंजेस जो है आने वाले समय पर होंगे, तो उस वजह से JKSSB ने एक रिवाइज नोटिफिकेशन आउट नहीं की 28 से 30 साल तक, क्योंकि अगर ऐसा हुआ कि उम्र और बढ़ गई तो दोबारा से उनको एक रिवाइज नोटिफिकेशन आउट करनी पड़ेगी और फिर JKSSB के ऊपर सवाल उठाए जाते हैं। पहली बात ये। दूसरा, सिलेबस भी इसीलिए आउट नहीं हुआ क्योंकि पिछली चीज़ें अभी क्लियर नहीं हुई है, यही एग्जैक्ट JKSSB ने क्लियर नहीं किया कि एज लिमिट जो है उसकी रिवाइज नोटिफिकेशन अपनी वेबसाइट पर डाली जाए, वही नहीं हुआ तो सिलेबस भी अभी आउट नहीं किया JKSSB ने। और तीसरा, क्या कोई चांसेस है फर्दर age relaxation के? तो मैं इस पर आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं, पिछले दिनों से यही डेवलपमेंट चल रही है कि स्टूडेंट का एक डेलीगेशन जो है वो I think कल आ, उन्होंने मुलाकात की है L G of J K U T Manoj Sinha के साथ, और एक स्टूडेंट से मेरी बात भी हुई है, उन्होंने भी मुझे बताया डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स पे, शायद आपने भी देखा होगा कि L G of J K U T ने उनकी बात सुनी, मेमोरेंडम एक्सेप्ट किया और वन टाइम age relaxation की बात पे गौर फरमाया, but at the same time उन्होंने ये भी बोला कि आज अगर मैं आपकी उम्र जो है वो आपके लिए वन टाइम रिलैक्सेशन देता हूँ, तैंतीस साल तक ले जाता हूँ, कल ऐसा भी हो सकता है कि जो जिनकी उम्र तैंतीस से ऊपर है वो स्टूडेंट्स भी मेरे पास आएंगे, उन्होंने भी मुझे मेमोरेंडम देना है, फिर मैं क्या उनकी भी एज रिलैक्सेशन वापस इंक्रीज़ करूँ, मतलब एज जो है इंक्रीज़ करूँगा, तो उसमें भी इशू होगा। तो ये सवाल ऑब्वियस एक सवाल है, ये रहना ही था उनके माइंड में और ये रहा भी। हालांकि अब देखते हैं कि होगा क्या आने वाले दिनों में। L G O J K U T ने ये उनको ज़रूर बोला है कि मैं इस पर सोच विचार करूंगा, हो सकता है इस पर कोई ना कोई वो आंसर देंगे, एज होनी है इंक्रीज़ या नहीं होनी है वो बताएंगे, ठीक है। बट जब वो स्टूडेंट्स वहाँ से वापस आ रहे थे उनसे मिल के, तो उन्होंने उनको मिठाई भी खिलाई और ये भी बोला कि कोशिश मेरी यही रहेगी कि कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज़ आप तक पहुँचाई जाए। तो यहाँ से पता यही चलता है कि हो भी सकता है कि age relaxation जो है फर्दर मिल सकती है इन बच्चों को। और अभी तक ये जो सारा मामला फंसा हुआ है सिलेबस आउट ना होने का, अट्ठाईस से तीस साल वाले बच्चों का फॉर्म एक्सेप्ट ना होने का, ये सिर्फ यही है कि रिवाइज नोटिफिकेशन भी क्यों नहीं आउट हुई, ये सिर्फ यही है कि क्लैरिटी मिलनी चाहिए अभी तक JKSSB को कि एज फर्दर इंक्रीज होनी है या नहीं होनी है, कि एक फुल स्टॉप लगना चाहिए उस चीज़ को, एक करेक्ट आंसर जो भी है वो मिलना चाहिए, उसके बाद ही JKSSB जो है वो इस पर काम करेगी। तो ये वो रीज़न था जिस रीज़न की वजह से सिलेबस नहीं आउट हुआ, form filling नहीं हो रही है। तो मुझे लगता है I hope किसी हद तक मैं आपके इन क्वेश्चंस का आंसर कर पाया होऊंगा। देखते हैं अब क्या बनता है। हालांकि वन टाइम age relaxation पाँच साल की जब उसमें मिली हुई है J K P S sorry J K A S में, तो हो सकता है इसमें भी जो है L G J N K U T कोई ना कोई सोच विचार करके अपना आंसर देंगे। दोस्तों इसी के साथ अगर आप तैयारी कर रहे हैं पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज के लिए, तो ये कोर्स आपको wings ek udaan की एप्लीकेशन में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स के जो लिंक्स है वो नीचे सोशल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, वहां पर भी आप हमें ज्वाइन या फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, till then take care, good bye and जय हिंद।